गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, मैं हूं सैयद ताहा कादरी और आप देख रहे हैं KMTalks. आज बहुत ही अलग टॉपिक के साथ आए हैं, इकोनॉमी से रिलेटेड है, भारत की अर्थव्यवस्था से रिलेटेड है और आपको पता चलेगा कि lockdown से लेके अभी तक में कितना बड़ा फर्क आया है हमारी इकोनॉमी में, कितना उछाल आया है हमारी इकोनॉमी में। अभी लेटेस्ट न्यूज़ है कि अगर इस मंथ का यानी दिसंबर 2020 का हम आ, ये GST काउंट करते हैं, यानी GST देखते हैं कितना GST कलेक्ट हुआ है भारत सरकार के खाते में, भारत सरकार के अकाउंट में, तो हमको पता चलता है कि we have got actually 1.15 lakh crore rupees as a GST collection in December 2020। अब ये अपने आप में बड़ी बात है, समझने वाली बात है, क्योंकि एक रिकॉर्ड प्रदर्शन है, यानी एक रिकॉर्ड बन गया अपने आप में। पिछले महीने में भी एक रिकॉर्ड तैयार हुआ था 1.14 लाख करोड़ का, बट उसको भी ब्रेक करके आगे बढ़ गया है 1.15 लाख करोड़ का। अब समझिएगा कि ये इतना सिचुएशन खराब होने के बाद भी ऐसा क्यों हुआ। हम टेक्निकल रिसेशन में चले गए थे, यानी लगातार दो बार इकोनॉमी हमारी माइनस में थी, और जब लगातार इकोनॉमी दो बार माइनस में होती है तो हम उसे कहते हैं technical recession in economical term. अब समझिए, बहुत बड़ा फर्क आता है। देखिए, सबसे बड़ी चीज तो ये होती है कि हमारे डोमेस्टिक, यानी हमारे डोमेस्टिक दायरे में, यानी देश के ज्योग्राफिकल बाउंड्री के अंदर जितना भी एक्सपोर्ट, इंपोर्ट, मैन्युफैक्चरिंग जो कुछ हो रहा है, प्रोडक्शन जो कुछ हो रहा है, ये एक साइड रख दीजिए, इसको हम कहते हैं state GST या centre gst. यानी किसी कोई प्रोडक्ट है जिसकी जिसका दायरा यानी जिसकी पहुंच नेशनल लेवल तक है, यानी वो भारत के दूसरे कोने से लेके दूसरे कोने तक एक्सपोर्ट हो रहा है, इंपोर्ट हो रहा है, कहीं दूसरी जगह मैन्युफैक्चर हो रहा है। मान लीजिए कश्मीर में मैन्युफैक्चर हो रहा है, कन्याकुमारी में वो बेचा जा रहा है, मान लीजिए इधर गुजरात में वो मैन्युफैक्चर हो रहा है, वेस्ट बंगाल में बेचा जा रहा है। तो इस तरह से हम इसको समझते क्या हैं, समझते ये हैं कि हमारी economy within a boundary of a country काम कर रही है, प्रोडक्शन हो रहा है। तो इसको हम एक तरह से लेके चलते हैं कि state GST में आ जाएगा या centre gst में आ जाएगा, क्योंकि अगर मान लीजिए किसी प्रोडक्ट का GST परसेंट 18% है, उसका स्लैब 18% में आ रहा है, तो हम उसे ये मान के चलेंगे कि 9% स्टेट का है, 9% सेंट्रल गवर्नमेंट का है। इस तरह से काउंट करते हैं। ये बहुत बड़ा फर्क क्या आया कि इकोनॉमी रिकवर कहाँ हुई, जहां पर अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हुई, यानी जहां इकोनॉमी ने फिर से जन्म लिया टेक्निकल रिसेशन होने के बाद।
और हुआ क्या कि अनलॉक के बाद हमारी इकोनॉमी रिवाइव होना शुरू हुई, प्रोडक्शन होना शुरू हुआ, बहुत तेजी से प्रोडक्शन हुआ, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में, कंस्ट्रक्शन सेक्टर में, इन सारे सेक्टर्स में, एग्रीकल्चर सेक्टर में हमारी इकोनॉमी ने बूस्टअप किया। जब बूस्टअप किया तो हम पहुंच गए 1.14 लाख तक, और उसके बाद फिर इस महीने, एक महीने में एक और उछाल देखा गया, वो 1.15 लाख करोड़ का देखा गया। तो ये अपने आप में बड़ी बात है। दूसरी चीज, तीसरी चीज समझने वाली क्या है कि अब एक चीज होती है integrated GST, ये भी काउंट होता है GST में, यानी तीन तरह के GST काउंट किए जाते हैं, सेंट्रल, स्टेट और इंटीग्रेटेड। तो सेंट्रल स्टेट का फिनोमेना मैंने आपको समझा दिया है। इंटीग्रेटेड क्या होता है कि अगर मान लीजिए बाहर के देश से, फ्रॉम अब्रॉड, बाहर की कंट्री से हम कोई चीज मंगवा रहे हैं, कोई चीज आ रही है हमारी कंट्री में, तो सवाल ये उठता है कि आप कहेंगे भाई साहब ये तो इंपोर्ट है, यानी हम, हमारी इकोनॉमी बाहर, हमारा पैसा बाहर जा रहा है, चीजें बाहर से आ रही हैं, तो इसमें हमारी इकोनॉमी कहाँ से रिवाइव हो जाएगी। मगर आपको समझना होगा कि इकोनॉमिक्स काम करती है डिमांड और सप्लाई के बेसिस पर। यानी आप समझिए अगर क्रूड ऑयल, कच्चा तेल ईरान से, तुर्की से हम मंगवा रहे हैं, इसका मतलब कि हमारे पास उस चीज की डिमांड है, तब सप्लाई हो रही है ना। तो we have created a demand, and why demand is being created? Because we have money, we have good transportation system, we have good banking system, all these constitute to make a proper, uh, uh, way to GST collection and economic recovery of India. This is how, uh, economic workstation plays a very very important role throughout the boundary, geographical boundary of a country as a GST collection. So now तीन चीजें इन शॉर्ट मैं आपको बता के आगे बढ़ता हूं कि centre gst जो इस बार कलेक्ट हुआ है वो हुआ है 21,365 करोड़, और state GST जो कलेक्ट हुआ है वो हुआ है 27,804 करोड़। integrated GST ये सबसे ज्यादा हुआ है क्योंकि क्रूड ऑयल जैसे चीजों को और भी बाकी बाहर से जो इंपोर्ट हमारा बंद था वो अनलॉक की प्रक्रिया के बाद शुरू हो गया फिर से, और हम फिर से कलेक्ट करना हमने शुरू कर दिया, बाहर से चीजें मंगवाना शुरू कर दिया, यानी एक्सपोर्ट इंपोर्ट वाला सिस्टम हमारा शुरू हो गया। तो यानी हमारी इकोनॉमी बाउंड्री से बाहर चली गई और बाउंड्री से बाहर जाने के बाद हमारी इकोनॉमी, इकोनॉमी एकदम से बाउंस हुई और हम पहुंच गए 1.15 लाख करोड़ के उस आंकड़े पर जो अपने आप में एक रिकॉर्ड आंकड़ा माना जा रहा है in the month of December 2020। Integrated GST की बात कर रहा था, सबसे ज्यादा कलेक्शन इसमें हुआ है, यानी इंपोर्ट एक्सपोर्ट वाले outside the boundary of a country से। एक्सपोर्ट इंपोर्ट में हुआ है 57,426 करोड़।
ये अगर आप देख रहे हैं देख रहे हैं कि 27,000 है, 21,000 है और यहाँ पे 57,000 है, यानी अपने आप में दोनों का सेंट्रल स्टेट को मिला के अगर आप देखिए तो कहीं जाके आंकड़ा पहुंचेगा इंटीग्रेटेड तक। तो बहुत बड़ा रोल प्ले किया है हमारी इकोनॉमी ने रिवाइव होने में, हमारे इंपॉर्टेंट सेक्टर्स ने, एग्रीकल्चर ने, साथ ही साथ हमारे, इसमें मत जाइएगा कि किसान क्या विद्रोह कर रहे हैं, उनका अपना फार्म बिल है, वो अलग विषय है, वो एक पॉलिटिकल डिबेट का विषय हो जाएगा। इकोनॉमिकली समझने की कोशिश करिए तो अपने आप में हमारी इकोनॉमी बहुत आगे गई है, बहुत रिवाइव हुई है अनलॉक प्रक्रिया होने के बाद, और इसी तरह से हमारी इकोनॉमी आगे भी रिवाइव करती रहेगी। खुश रहिए, देखते रहिए KMTalks। फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Subscribe the channel, share it more and more. Thank you.